हेलो एवरीवन, आज हम क्लास थर्ड की इंग्लिश की बुक के यूनिट नंबर सेवन से एक पोएम पढ़ने जा रहे हैं, Puppy And I. Enjoy the rhythm of this poem. चलिए हम इस पोएम को एंजॉय करते हैं। पपी का मतलब होता है जो डॉगी होते हैं उनके बच्चों को हम पपी बोलते हैं। तो एक Puppy And I, आई का मतलब होता है मैं, यानी एक पपी और मैं, ठीक है। तो I met a man as I went walking, we got talking, man and I. तो यहाँ पर एक बच्चा है जो कि बता रहा है, जैसे मैं चल रहा था तो मुझे एक आदमी मिला और हम दोनों एक साथ चल रहे थे और एक साथ बात भी कर रहे थे। कौन कौन? वो आदमी और आई। आई मतलब मैं, मैन एंड आई, वो आदमी और मैं। तो मैंने उससे पूछा, where are you going to man, I said, यानी तुम कहाँ पर जा रहे हो। I said to man as he went by, और मैंने तभी उससे पूछा जब वो जाने ही वाला था। Down to the village to get some bread. फिर उस आदमी ने जवाब दिया, मैं गांव के नीचे जा रहा हूँ कुछ ब्रेड लेने। ब्रेड क्या होता है? रोटी की तरह ही होते हैं, गेहूँ से बने होते हैं। आपने ब्रेड जैम खाए होंगे, है ना, दुकान पे मिलते हैं ब्रेड। तो वो जो आदमी था वो गांव से ब्रेड लेने जा रहा था। तो उस आदमी ने लड़के से पूछा, will you come with me? No not I. I met a horse as I went walking, we got talking horse and I. तो उसने उस लड़के से पूछा, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? तो फिर उस लड़के ने कहा, नहीं मैं नहीं जाऊंगा। फिर वो लड़का आई मेट अ हॉर्स, यानी एक हॉर्स से मिला, घोड़े से मिला। जैसे वो चल रहा था तो दोनों आपस में घोड़ा और वो जो लड़का था वो बातें करते जा रहे थे। हॉर्स एंड आई यानी घोड़ा और मैं। Where are you going to horse today? I said to the horse as he went by. Down to the village to get some hay. Will you come with me? No, not I. तो अब जो बॉय होता है, लड़का होता है, वो हॉर्स से कहता है कि हॉर्स, घोड़े घोड़े तुम कहाँ जा रहे हो आज? तो घोड़ा कहता है कि मैं नीचे जो गांव है उसके नीचे जा रहा हूँ कुछ घास लेने। हे को हम कहते हैं घास। तो फिर घोड़ा पूछता है, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? तो जो लड़का होता है वो कहता है, नो नॉट आई, मैं नहीं चलूँगा। I met a puppy as I went walking, we got talking, puppy and I. अब वो जो लड़का होता है वो पपी से मिलता है। पपी यानी जो डॉग होते हैं, जो कुत्ते होते हैं, उनके बच्चों को हम पपी बोलते हैं। छोटा सा पपी होता है और वो लड़का उसके उससे मिलता है। जैसे जैसे वो चल रहा होता है वो दोनों बातें करते चल रहे होते हैं। Puppy And I यानी वो कुत्ते का बच्चा और मैं। Where are you going this fine day? I said to the puppy as he went by. फिर वो लड़का पूछता है कि तुम कहाँ जा रहे हो आज? और वो लड़का तब पपी से पूछता है जब वो बस जाने ही वाला होता है। तो पपी कहता है, up in the hills to roll and play, मैं पहाड़ों के ऊपर जा रहा हूँ। रोल का मतलब होता है घूमने के लिए और प्ले का मतलब होता है खेलने के लिए। घूमने और खेलने के लिए मैं पहाड़ों के ऊपर जा रहा हूँ, ऐसा पपी जवाब देता है। तो लड़के को लगता है कि वाह ये तो अच्छी जगह है, मैं भी चलूँगा। तो जो लड़का होता है वो पपी से कहता है, I will come with you puppy said I. तो जो लड़का होता है वो पपी से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ चलूँगा पपी। ऐसा कहकर वो दोनों निकल जाते हैं पहाड़ों के पास। ठीक है, तो ये थी हमारी पोयम। इसमें हमने देखा एक लड़का आदमी से मिला, आदमी ब्रेड लेने जा रहा था, लड़के ने मना कर दिया उसके साथ जाने के लिए। फिर वो मिला घोड़े से, घोड़े, घोड़ा जो था वो सूखी घास लेने जा रहा था, लड़के ने फिर उसके साथ जाने के लिए मना कर दिया। लेकिन आखिर में जब वो पपी से मिला, चूँकि पपी कहाँ जा रहा था, पहाड़ों के ऊपर खेलने के लिए, तो जो लड़का था वो मान गया और दोनों आपस में चले गए। तो ये थी पोयम, इसके राइटर हैं, पोइट हैं ए ए मिलन। अब हम देखते हैं इसके न्यू वर्ड्स। हमने इसमें क्या-क्या नए शब्द सीखे। विलेज, विलेज का मतलब होता है गांव। उसके बाद नेक्स्ट देखिए हिल्स, हिल्स का मतलब होता है पहाड़। ब्रेड, ब्रेड यानी जो गेहूं से बने होते हैं उनको हम कहते हैं ब्रेड। आपने खाए होंगे, मार्केट में भी मिलते हैं, ठीक है। हे, हे का मतलब होता है घास। रोल, रोल का मतलब होता है घूमना। प्ले, प्ले का मतलब होता है खेलना, ठीक है। तो ये थी हमारी poem Puppy And I. I hope आपको समझ आई होगी। कैसी लगी आप लोगों को ये पोयम आप बता सकते हैं। वीडियो को लाइक भी कीजिए और अगर आपको ये पोयम अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.